दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं गोरा होने का और चेहरे को निखारने का एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही असरदार नुस्खा। दोस्तों, सांवला होना अपने आप में गोरेपन के सामने थोड़ा सा शर्मिंदगी महसूस कराता है। दोस्तों, कुछ लोगों का रंग बचपन में या जवानी में तो गोरा होता है, पर उम्र बढ़ने के साथ साथ रंग ढल जाता है। अपने चेहरे की त्वचा की सही देखभाल ना करने की वजह से या अनुचित खान पान की वजह से या कुछ कुछ और गलत आदतों की वजह से ऐसा हो जाता है। इसलिए सबसे पहले जरूरी है कि स्किन की अच्छे से केयर की जाए। हमारी स्किन में नेचुरल रूप से मेलानिन नाम का पिगमेंट बनता है, जो त्वचा को एक रंग देता है। ज्यादा सूरज की किरणों या तनाव मेलानिन के बनने की प्रक्रिया को बढ़ा देता है, जो सांवले रंग के कारण बनता है। ठीक है, इसलिए इन बातों का ध्यान भी रखना काफी जरूरी है। और ऐसे बहुत सी होम रेमेडी हैं, हम अपने घर में भी उनको तैयार करके ऐसे घरेलू टिप्स, घरेलू नुस्खे बना सकते हैं, जिनसे हमारा रंग गोरा और बहुत ही अच्छा Glowing बन जाता है। दोस्तों, भारतीय समाज में गोरा होना ही सुंदरता की निशानी माना जाता है। लड़का हो या लड़की, बस जिसका रंग सांवला है वो हमेशा गोरे होने के ख्वाब देखता रहता है और तरह तरह के चीजें, क्रीम वगैरह और काफी प्रोडक्ट मार्केट में जैसे अवेलेबल है उनको इस्तेमाल करके जल्दी से जल्दी गोरा बन जाना चाहता है। दोस्तों, वो जो बाहर के प्रोडक्ट होते हैं वो बहुत कॉस्टली भी होते हैं, प्लस उनके अंदर केमिकल होने की वजह से वो हमारे शरीर को, हमारी स्किन को नुकसान पहुंचाने के अलावा और दूसरा काम नहीं करते। इमीडिएटली उनको अप्लाई करने के बाद तो लगता है कि गोरे हो गए हैं, लेकिन लगातार उसका इस्तेमाल करने के बाद स्किन का, स्किन के ऊपर उसका बहुत ही गलत असर पड़ता है और फिर gorapan तो नहीं रहता, लेकिन स्किन के ऊपर दाग धब्बे छोड़ जाता है। दोस्तों, उन्हीं को ध्यान में रखते हुए हम लेकर आए हैं आज एक बहुत ही अच्छा शहद और दूध से बना जो फेस पैक है वो लेकर आए हैं। इसकी मदद से आप अपने चेहरे को गोरा और बहुत ही खूबसूरत बना सकते हैं, और वो भी बहुत कम समय में। दोस्तों, इसके लिए करना आपको ये है कि आप दूध लें, कच्चा दूध होना चाहिए। जिसकी ड्राई स्किन है वो फुल क्रीम वाला दूध ले सकते हैं और जिसकी त्वचा ऑयली है वो उसमें फैट ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। बस इन्हीं दोनों का, इन चीज़ों का ख्याल रखें। बाकी इसमें अंदर मिलाना है एक चम्मच शहद और थोड़ा सा दूध। दूध आप उतना लें जितना एक्चुअली ज़रूरत है और उसमें एक चम्मच आप शहद मिला लें और उसको अच्छे से मिक्स कर लें और उसको फिर अपने चेहरे पर लगाएं। दोस्तों, नेचुरल तरीके से गोरा करने के लिए दूध काफ़ी प्रभावी होता है। दूध से हमारी त्वचा को जो भी पोषक तत्व मिलने चाहिए वो मिल जाते हैं। रंग साफ होता है दूध से और इसके अंदर यदि शहद मिला लिया जाए तो इसके फायदे डबल हो जाते हैं। शहद स्किन को मॉइस्चराइज करता है, डेड सेल्स को बाहर निकालता है और नेचुरल तरीके से चेहरे को गोरा बनाता है। दोस्तों, जो हमने नुस्खा अभी आपको बताया है, इन दोनों को मिलाकर इस पेस्ट को अपने फेस पर हल्के हाथों से हल्की से हल्की सी मसाज करते करते 15-20 मिनट के लिए उसके बाद छोड़ दें। पाँच मिनट मसाज करें, उसके बाद 10-15 मिनट के लिए उसको ऐसे ही छोड़ दें चेहरे के ऊपर लगा हुआ, और उसके बाद आप नॉर्मल पानी से आप इसको धो सकते हैं। ये एक ऐसा घरेलू नुस्खा है जो आपको हर समय में, चाहे सर्दी हो, गर्मी हो या कोई भी मौसम हो, तुरंत लगाने के बाद फौरन आपको रिजल्ट इसका मिलेगा। दोस्तों, Glowing स्किन पाने का एक ये बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही असरदार नुस्खा है। इसको इस्तेमाल करें और इसका फ़ायदा उठाएं। जैसा कि हमने बताया है, ऑयली स्किन वाले फुल क्रीम वाला ना ले, यानी उसमें फैट बहुत ही कम होनी चाहिए, और जिसकी ड्राई स्किन है वो फुल क्रीम वाला दूध ले सकते हैं। दोस्तों, ये जो नुस्खा हमने बताया है ये बहुत ही अच्छा है, आप इसको इस्तेमाल ज़रूर करें। आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारा यह नुस्खा और ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। दोस्तों, हम जल्द ही फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।